Good morning. Chhattisgarh का हिस्ट्री शुरू करते हैं एक बार फिर से। हम लोग MARATHA काल तक पढ़ लिए हैं। MARATHA काल में हम लोगों ने अधीक्षक शासन व्यवस्था को देखा है, ठीक है। तो सबसे पहले MARATHA आक्रमण हुआ, प्रतिनिधि शासक आए, उसके बाद बिंबाजी भोसले का स्वायत्त शासन चला तीस साल लगभग। उसके बाद सूबा शासन, सूबा शासन जो है अव्यवस्थाओं का बोलबाला है। यहाँ पे इजारादारी की प्रथा, लूटपाट की प्रथा जो है वो शुरू हो गई है और MARATHA प्रशासक लोग दिखाई देते हैं, ठीक है। लेकिन सूबा शासन में परगना प्रणाली को स्थापित किया गया है, ये एक बड़ा अचीवमेंट है, ठीक है। इसके बाद फिर सूबा शासन समाप्त होता है, अधीक्षक व्यवस्था आती है। अधीक्षक व्यवस्था आने के पीछे बहुत सिंपल सा रीजन है कि रघुजी तृतीय जो है ये नाबालिग है और ब्रिटिश रेजिडेंट को जो है अभिभावक बनाया गया है, शासन का चार्ज दिया गया। ब्रिटिश रेजिडेंट ने ब्रिटिश अधिकारियों का नियुक्ति यहाँ पे शुरू कर दिया है, ठीक है। अब ऐसी स्थिति में ब्रिटिश सुपरिंटेंडेंट लोग अपनी मर्जी से शासन में चेंज कर रहे हैं और उनका टारगेट क्या है, छत्तीसगढ़ में व्यवस्था बनाए रखना, कानून व्यवस्था बनाए रखना, और अधिकारी सारे MARATHA हैं। ब्रिटिश सुपरिंटेंडेंट लोग का शासन 1830 में खत्म होता है और 1830 में शुरू होती है आपका जिलेदारी व्यवस्था, ठीक है। जिलेदारी व्यवस्था छत्तीसगढ़ में स्टार्ट होती है। जिलेदारी व्यवस्था का ढांचा हम लोग थोड़ा सा समझते हैं। 1830 से 1854 तक जिलेदारी सिस्टम, जिलेदारी प्रणाली शुरू हो रही है, ठीक है। जिलेदारी सिस्टम, जिलेदारी सिस्टम के साथ में क्या है कि आपका <clears throat> Raghuji तृतीय ने यह डिसाइड किया कि अभी सूबेदारी व्यवस्था को वापस नहीं लाएंगे और सुपरिंटेंडेंट व्यवस्था के लिए अंग्रेज प्रशासक चाहिए और अंग्रेज लोगों को नौकरी पर रखना मतलब MARATHA लोग का नौकरी जाएगा, ठीक है। तो अंग्रेजों को हटा करके MARATHA अधिकारियों की नियुक्ति रघुजी तृतीय ने शुरू कर दी। तो जिलेदारी व्यवस्था जो है ये रघुजी तृतीय की व्यवस्था है। 1830 में जब रघुजी तृतीय को शासन वापस मिला है ना, लॉर्ड विलियम बेंटिक जो भारत का गवर्नर जनरल था, इसने आदेश जारी किया और आपका जिलेदारी सिस्टम जो है वो छत्तीसगढ़ में प्रारंभ होता है। अभी रघुजी तृतीय ने कहा कि भाई नागपुर में शासक रहेगा, नागपुर में रघुजी तृतीय का शासन है। ये शासन को अंग्रेज लोग चीफ कमिश्नरी की तरह इस्तेमाल करते थे कि एक संभाग है ऐसा टाइप, ठीक है। तो इन्होंने कहा हाँ सही बात है, नागपुर राज्य जो है संभाग जैसा ही है और उसके अंदर में छत्तीसगढ़ जो है इसकी स्थिति एक जिले के बराबर है, ठीक। तो सबसे ऊपर नागपुर संभाग, नागपुर में हमारा राजा होता है, नागपुर के अंदर छत्तीसगढ़ जो है, नागपुर जो है ये एक संभाग की तरह काम कर रहा है, ठीक। लेकिन संभाग एक्चुअल में इसको कहते नहीं है, इसलिए इस शब्द का इस्तेमाल करके कंफ्यूज नहीं होंगे। नागपुर राज्य के अधीन छत्तीसगढ़ जो है वो एक जिले की कंडीशन में है, ठीक है। छत्तीसगढ़ आपका जिला है, जिला को बांटा गया है परगना में और परगना जो है वो चक्का में बटा हुआ है और आपका गांव होते हैं उसके नीचे में।
ठीक, नागपुर राज्य जो है इसका, इसके शासक हैं रघुजी, रघुजी तृतीय। ठीक है, छत्तीसगढ़ जिला है, यहाँ पे जिलेदार शासन का मुखिया होता है, जैसे कि सूबेदार था। परगना में कमाविसदार, अभी भी कमाविसदार व्यवस्था बनी है, बस अंतर इतना है कि विट्ठल दिनकर ने 27 परगने स्थापित किए थे, इन्होंने जो है आपका आ, आ, 8 परगने स्थापित किए, बाद में 9 हो गए, टोटल 9 परगने अभी चल रहे हैं। फिर चक्का के लेवल पे बढ़कर नाम का अधिकारी था और गांव के लेवल पे गौटिया। गौटिया पद ही ऐसा है जो कलचुरी काल से लगातार चला आ रहा है, अभी तक खत्म नहीं हुआ। गौटिया पद ही लगातार चला आ रहा है, है ना। तो इस तरह से हम लोग देखते हैं कि आपका <clears throat> व्यवस्थाएं जो हैं वो कंटिन्यूअस चल रही हैं। ठीक, तो छत्तीसगढ़ में जिलेदारी व्यवस्था आ चुकी है। एक और व्यवस्था जो ब्रिटिश लोगों ने स्टार्ट किया है उसको तालुकदारी व्यवस्था कहते हैं, वही आगे चल करके तहसीलदारी व्यवस्था में परिवर्तित होता है, लेकिन उसको हम लोग बाद में देखेंगे। तो ये ढांचा जो है छत्तीसगढ़ का नया तैयार हुआ है, शासक, फिर जिलेदार, कमाविसदार, बढ़कर और गौटिया। जिलेदार को शासक नियुक्त करता था, रघुजी तृतीय ने नियुक्त किया है, और आपका उसके नीचे कमाविसदार, बढ़कर, गौटिया इत्यादि होते थे। ठीक है, <clears throat> अभी देखिए रघुजी तृतीय ने 1830 में जब शासन लिया तो इन्होंने सबसे पहला जिलेदार बनाया कृष्णा राव अप्पा को। कृष्णराव अप्पा ये जो है आपके पहले आ, आ, सबसे पहले जिलेदार हैं। ठीक है, तो जिलेदारी व्यवस्था जब शुरू हुई तो ऐसा लगा कि MARATHA शासन वापस आ गया है और आपका जैसा कि बाकी हमारे जो पॉलिटिकल लीडर्स और समाज सुधारक इत्यादि कहते हैं कि भाई विदेशी शासन की तुलना में देशी शासन अच्छा होता है, तो अधीक्षक लोग की जगह में MARATHA लोग को देख करके, देसी नाम देख करके खुश हो सकते हैं, लेकिन असल में कोई चेंज नहीं आ रहा है। सुपरिंटेंडेंट लोग भी MARATHA व्यवस्था में ही काम कर रहे थे और ये जिलेदार लोग भी MARATHA व्यवस्था में ही काम कर रहे हैं। एक्चुअल में मराठों का शासन कभी गया ही नहीं, उनका ढांचा अभी भी बना हुआ है। सैंडिस ने अंग्रेजी कैलेंडर ले आया, MARATHA वापिस आए, लोग वापिस MARATHA कैलेंडर लेके आ गए। तो कुल मिलाकर के चीजें चेंज नहीं हुई, लगभग वैसे ही चल रही है, कोई खास परिवर्तन छत्तीसगढ़ के प्रशासन में नहीं आया। ठीक है, तो व्यापक परिवर्तन हुआ ऐसा बिल्कुल नहीं करना है। MARATHA लोग प्रशासन में एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं लेकिन चेंज नहीं कर रहे हैं, लोकल लेवल पे सब वही चल रहा है। ठीक है, तो कृष्णराव अप्पा को इन्होंने ज-, ज-, जिलेदार बनाया। कुछ समय बाद जो है ताहुददारी प्रथा को और आगे बढ़ाने का विचार हुआ। सिरपुर और लवन दो नई ताहुददारियां विकसित हुई हैं, सिरपुर और लवन। ठीक है, दो नया ता-, ताहुददारी डेवलप किए, जैसे कि लोरमी और तरेंगा को पहले ताहुददारी बनाए थे। फिर जैसा कि सूबेदार लोग के ऊपर प्रेशर रहता था, रघुजी तृतीय ने छत्तीसगढ़ के जिलेदारों पर प्रेशर डालना शुरू किया, पैसा भेजो, ज्यादा से ज्यादा धन की जो है आपूर्ति करते रहना चाहिए, धन जो है वो रुकना नहीं चाहिए। ज्यादा से ज्यादा ये लोग प्रयास कर रहे हैं धन प्राप्त करने का, और इसी चक्कर में आपका MARATHA प्रशासन पे काफी दबाव पड़ रहा है, ठीक है। अब रघुजी तृतीय एडवांस में पैसे मांग लेते हैं, हमारे जिलेदार जो हैं वो लोग भी एडवांस में पैसे मांग लेते हैं, कमाविसदार लोग लगान ठेके पे दे देते हैं, इजारादारी प्रथा जो है प्रचलित हो रही है। आपका लगान ठेके पे जो लोग लेते हैं वो लोग वसूली बहुत तगड़े से करते हैं और किसान लोग गरीब हो रहे हैं। जमींदारों से टकोली वसूला जाता है और खूब झगड़े होते हैं। लेकिन छत्तीसगढ़ में व्यापक विद्रोह नहीं हो रहे हैं क्योंकि छत्तीसगढ़ में अथॉरिटी को लेकर के काफी एक्सेप्टेंस है, ठीक है। छत्तीसगढ़ में सब लोग ये मान गए कि भैया अभी टैक्स तो वसूली का होगा ही, थोड़ा लड़ाई झगड़ा भी हो जाता है तो हम लोग मैनेज कर लेंगे, है ना। पहले कलचुरी लोग का शासन मान जाते थे, अभी MARATHA लोग का शासन कॉमन हो गया है। तो शुरू में भयंकर विद्रोह हुए ढेर सारे, लेकिन अब बहुत कम विद्रोह हो रहे हैं, ठीक है। इस दौरान आपको सिर्फ एक ही विद्रोह मिलेगा, 1830 के आसपास बरगढ़ में अजीत सिंह का विद्रोह हुआ है। बरगढ़, बरगढ़ विद्रोह, ठीक है, बरगढ़ विद्रोह देखने को मिलता है। MARATHA काल का ये विद्रोह है। बरगढ़ विद्रोह के अलावा तारापुर विद्रोह, मेरिया विद्रोह, ये सब bastar में हो रहा है। तो बरगढ़ विद्रोह, सारंगढ़ में भी विद्रोह हुआ है इस समय में, लेकिन उसका समय काल जो है वो अलग है, वो अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में कवर हो जाएगा, ठीक है। तो बरगढ़, तारापुर, मेरिया 1842 में हुआ है भाई, तारापुर विद्रोह और मेरिया विद्रोह, है ना, bastar के क्षेत्र में हुआ है। तो कुछ विद्रोह हुए हैं, लेकिन मराठों का इससे कोई डायरेक्ट कनेक्शन नहीं है, विद्रोहों से कोई भी डायरेक्ट कनेक्शन नहीं है। सिर्फ बरगढ़ विद्रोह जो है वो सीधे MARATHA अथॉरिटी के अगेंस्ट किया गया था, 1830 का बरगढ़ विद्रोह। तो बरगढ़ विद्रोह में क्या है, बरगढ़ क्षेत्र के जो जमींदार थे उनसे टकोली वसूल करने के लिए आदेश गया, है ना। बरगढ़ रियासत का स्टेटस रखता था, लेकिन MARATHA लोग तो सबको जमींदार ही कहते थे। तो टकोली का बात जब हुआ तो बरगढ़ रियासत के जमींदार ने कहा अभी जिलेदारी सिस्टम आ गया, अभी सिस्टम चेंज हो गया, अभी हम लोग टकोली नहीं देंगे, ठीक है, अंग्रेज लोग रहते तो देख लेते ऐसे टाइप। तो कृष्णा राव अप्पा के नेतृत्व में जो है यहाँ पर आ, सेना भेजी गई और बड़ी आसानी से जो है इस विद्रोह को दबा दिया गया, कोई ज्यादा पावरफुल विद्रोह हुआ नहीं। सारंगढ़ में भी ऐसे ही विद्रोह हुआ, सारंगढ़ का विद्रोह भी दबा दिया गया। तो इस तरह से MARATHA लोग जो है ये विद्रोहों का भी सामना कर रहे हैं और बड़ी आसानी से हैंडल भी कर ले रहे हैं, क्योंकि छत्तीसगढ़ में आ, सैनिक तैयारी जो है वो पर्याप्त नहीं है विद्रोहों को लेकर के। प्रॉब्लम ये है जिलेदारी व्यवस्था में, जैसा कि मैंने बताया, फाइनेंशियल डिमांड्स बहुत ज्यादा है, इसलिए लूट खसोट की प्रवृत्ति बहुत ज्यादा है, इसीलिए आपका MARATHA प्रशासन छत्तीसगढ़ में बहुत लोकप्रिय हो नहीं पा रहा है। MARATHA लोग बुरे हैं ऐसा नहीं है, लेकिन सिस्टम में आपका डिमांड इस तरह का आ रहा है कि लोग प्रेशर में काम करते हैं और इसी की वजह से एक के बाद एक MARATHA जिलेदार चेंज हो रहे हैं। MARATHA जिलेदार लोग का जॉब इनसिक्योरिटी इतना ज्यादा है कि जैसे ही कोई पोस्टिंग लेके आता है वो भी पदों की बिक्री में लग जाता है और ज्यादा से ज्यादा पैसा इकट्ठा करने की कोशिश करता है, क्या पता कल हो ना हो, ऐसा डायलॉग मार करके ये लोग सबके सब पैसा वसूलने में लगे हुए हैं। और यही वजह है कि आपका जिलेदार लोग भ्रष्टाचार और गबन के मामलों में पकड़े भी गए हैं और कुछ जिलेदारों के ऊपर तो कार्यवाही भी हुई, जेल भी भेजा गया। ठीक है, तो ये स्थिति बन रही है भाई। तो आपका आ, सदरुद्दीन, इंटुक राव, सखाराम, ऐसे ढेर सारे आपके जिलेदार लोग आते जाते हैं। अंतिम जिलेदार है गोपाल राव। ठीक है, इंटुक राव और सदरुद्दीन ये दो ऐसे जिलेदार थे जिनके ऊपर भ्रष्टाचार के चार्जेस प्रूव हो गए थे। सदरुद्दीन के ऊपर आरोप था कि 2000 रुपए जो है खजाने से गबन कर लिए हैं। हाँ, उस जमाने में 2000 का बहुत वैल्यू था भाई, और वो पैसे उन्होंने वापस ही नहीं किए, बोले नहीं दूंगा <laughs> और इनसे निकलवा भी नहीं पाए, प्रॉपर्टी बेच भी दिए तो भी नहीं मिला। तो इस तरह से परिस्थितियां कुछ खास अच्छी नहीं है। ठीक है, तो आ, अंत में गोपाल राव आनंद जो है ये हमारे अंतिम जिलेदार हैं। ठीक है, पहला जिलेदार और अंतिम जिलेदार को क्वेश्चन के रूप में पूछा, इन्हीं को याद भी रखना है। अठारह सौ तिरपन में परिस्थितियां थोड़ी सी बदलने लगी। 1853 में क्या हुआ, रघुजी तृतीय की मृत्यु हो गई, ही डाइड, और उनका कोई बेटा नहीं था। ठीक, तो नागपुर का भोंसले राज्य बहुत सही चल रहा था। रघुजी तृतीय ने शादियां भी की, बच्चे नहीं हुए। रघुजी तृतीय जो है सुरा और सुंदरी के चक्कर में पड़ गए थे। सुरा और सुंदरी मतलब समझ रहे हैं, सुरा मतलब शराब और सुंदरी मतलब नाच गाने का इनको बहुत शौक था। तो नाच गाने में अपना टाइम वेस्ट करते रहते थे, शासन प्रशासन में कोई खास ध्यान नहीं था, बहुत ज्यादा शराब पीते थे, लीवर खराब हो गया, मर गए, और बेटा नहीं था, इनफैक्ट कोई भी बच्चे नहीं थे। तो रघुजी तृतीय के बच्चे नहीं थे और ये बात दरबार में सबको समझ में आ रही थी कि अगर ऐसा रहा तो फिर राज्य उत्तराधिकारी विहीन हो जाएगा। और जब अठारह सौ तिरपन में रघुजी तृतीय की मृत्यु हुई तो भारत का गवर्नर जनरल उस समय था डलहौजी। डलहौजी का बहुत फेमस सिद्धांत था विलय सिद्धांत, है ना, विलय सिद्धांत या हड़प नीति, डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स, विलय सिद्धांत या doctrine of lapse by Dalhousie. Dalhousie ने कहा कि भाई जिस राज्य के राजा के अपने बेटे नहीं होंगे आ, उसे हम अपना <laughs> नाम देंगे, यानी कि वो राज्य हमको मिल जाएगा। तो डलहौजी ने घोषित किया कि जिस राज्य, जिस राजा का कोई भी पुत्र नहीं होगा उस राज्य का उत्तराधिकारी ब्रिटिश साम्राज्य होगा, ईस्ट इंडिया कंपनी होगी, और उसका राज्य ईस्ट इंडिया कंपनी के क्षेत्र में मिला लिया जाएगा। राजा ने बोला ऐसे कैसे, आप हमारे बेटे हो क्या? डलहौजी ने कहा ऐसे ही समझ लो, और अगर पंगा लेना है तो फिर हम लोग सेना लेके भी आ सकते हैं, तो प्यार से दे दो चाबी <laughs> वरना मार से तो ले ही लेंगे। तो ब्रिटिश लोगों ने ऑलमोस्ट धमका करके सभी राज्यों को यह मनवा लिया कि गोद लेने का अधिकार नहीं रहेगा, जिस राज्य का उत्तराधिकारी नहीं है उसको ब्रिटिश साम्राज्य में विलय कर लिया जाएगा। इसी को हड़प नीति कहते हैं, पॉलिसी ऑफ एनेक्सेशन।
ठीक। <clears throat> हाँ, नारायण ने कहा जिलेदार व्यवस्था को एक बार देखना है, अभी MARATHA प्रशासन देखेंगे इजी हो जाएगा। तो विलय सिद्धांत के तहत डलहौजी ने अठारह सौ तिरपन में रघुजी तृतीय की मृत्यु के बाद चिट्ठी भेजा कि आपके राज्य को क्यों ना ब्रिटिश साम्राज्य में विलय कर लिया जाए। रघुजी का तो कोई बेटा है नहीं। MARATHA लोगों ने विरोध किया, नहीं नहीं ऐसा नहीं करने देंगे, ठीक। लेकिन MARATHA लोग सहायक संधि के तहत थे। सहायक संधि के तहत क्या है कि MARATHA लोग की अपनी कोई खास सेना नहीं थी, सारे सिपाही ब्रिटिश लोग थे, तो जाहिर सी बात है कि मुकाबला करना एकदम पॉसिबल नहीं था। लेकिन विरोध जता रहे थे कि नहीं नहीं ऐसा कैसे कर सकते हैं, इतना बड़ा राज्य है। तो नागपुर राज्य जो है इसमें आधा महाराष्ट्र, आधा मध्य प्रदेश और पूरा छत्तीसगढ़ आता था। भारत के सबसे बड़े राज्यों में से एक है और बिना किसी लड़ाई के अंग्रेज लोग इस पे कब्जा करने का प्लान कर चुके हैं और प्लानिंग सक्सेसफुल रहा। अठारह सौ चौवन में ईस्ट इंडिया कंपनी ने स्वीकृति दे दी और डलहौजी ने जो है नागपुर पे कब्जा कर लिया। तो 1854 में विलय सिद्धांत के तहत, अठारह सौ चौवन में विलय सिद्धांत के तहत नागपुर रियासत पे कब्जा कर लिया गया। देखिए नागपुर रियासत जो है ये भारत का सबसे बड़ा रियासत है जिसमें विलय सिद्धांत के तहत कब्जा किया गया है। झांसी बहुत छोटा सा रियासत है, मतलब आपका झांसी रियासत का साइज ये है कि मुश्किल से BILASPUR जिला जितना बड़ा होगा, कोई खास बड़ा साइज नहीं है। सेंट्रल पोजीशन पे है लेकिन मुख्य व्यापारिक मार्गों से भी होके नहीं जा रहा है, ठीक है। तो झांसी जो है हम लोग जिसके बारे में पढ़ते हैं वो इसलिए फेमस है क्योंकि झांसी की रानी लक्ष्मीबाई बहुत पॉपुलर थी और अठारह सौ सत्तावन में इन्होंने जबरदस्त विद्रोह किया था। लेकिन नागपुर राज्य जो है झांसी से लगभग दस गुना बड़ा है और बिना किसी लड़ाई के अंग्रेजों ने उसको हड़प लिया, ठीक। और ये बहुत बड़ा सक्सेस है अंग्रेजों के लिए। तो डलहौजी ने विलय सिद्धांत के तहत अठारह सौ चौवन में नागपुर के ऊपर कब्जा कर लिया क्योंकि रघुजी तृतीय का कोई भी उत्तराधिकारी नहीं था। तो बैठे बिठाए तो लॉटरी लग गई, ठीक है। तो आपका नागपुर राज्य जो है बहुत विशालकाय राज्य था। इस समय ब्रिटिश अठारह सौ चौवन में ब्रिटिश रेजिडेंट था मेंसल। मेंसल जो है ये ब्रिटिश रेजिडेंट है, जैसे जेनकिंस अठारह सौ अठारह में था जिसने एडमंड और एग्न्यू की नियुक्ति की थी छत्तीसगढ़ में। तो मेंसल जो है ये आपका ब्रिटिश रेजिडेंट था। मेंसल को कहा गया कि आप जो है सभी MARATHA अधिकारियों को नौकरी से निकाल दीजिए, उनकी जगह में ब्रिटिश अधिकारियों के पद स्थापना कीजिए और इसी के साथ प्रशासन पे कब्जा कर लीजिए। तो मेंसल की अध्यक्षता में जो है नागपुर के दरबार को बर्खास्त किया गया और मेंसल ने शासन व्यवस्था संभाल ली। अभी आपका <clears throat> मेंसल ने आदेश जारी किया कि भाई नहीं, सॉरी, डलहौजी ने आदेश जारी किया कि नागपुर राज्य को हम लोग संभाग का दर्जा देंगे, ठीक है, और यहां पर एक चीफ कमिश्नर की नियुक्ति करेंगे जो होगा मेंसल, जो कि ब्रिटिश रेजिडेंट था। तो रेजिडेंट मेंसल को इन्होंने मुख्य अधिकारी बना दिया और मेंसल से कहा कि चूंकि आपका राज्य एक संभाग की तरह है, इसलिए आपको इसको विभिन्न जिलों में बांटना पड़ेगा। मेंसल ने घोषित किया कि छत्तीसगढ़ भी एक जिला रहेगा जिसका हेडक्वार्टर किधर है? raipur. raipur इसका हेडक्वार्टर रहेगा, ठीक है। और जिले का मुखिया कौन होता है? जिले का मुख्य अधिकारी कौन होता है? कलेक्टर। लेकिन उस समय कलेक्टर शब्द का प्रचलन नहीं किया गया, डिप्टी कमिश्नर शब्द का प्रचलन किया गया। तो एक नया प्रशासनिक व्यवस्था उभर करके आता है जिसमें raipur में हो, सॉरी नागपुर में होता था चीफ कमिश्नर। नागपुर को संभाग का दर्जा मिला है, जैसे कि रघुजी तृतीय ने खुद ही संभाग टाइप बना दिया था। तो चीफ कमिश्नर जो है ये आपका नागपुर में बैठता था। इसके बाद फिर चीफ कमिश्नर के अंदर डिप्टी कमिश्नर को रखा गया। डिप्टी कमिश्नर जो जिले का प्रमुख था, इसने जिलेदार का जगह लिया, ठीक है, और इसका मुख्यालय था raipur, ठीक। और आपका डिप्टी कमिश्नर के अंदर में आपका विभिन्न तहसीलदारों की नियुक्ति की गई। वैसे तो असिस्टेंट कमिश्नर आते थे, डिप्टी कमिश्नर के अधीन असिस्टेंट कमिश्नर को रखा गया, पर ये हेडक्वार्टर पोस्ट हुआ करता था, फील्ड में बहुत कम थे। और आपका तहसीलदार, ये नया पद का जो है निर्माण हुआ, तहसीलदार। तहसीलदार के अंदर में आपका चक्का, या जिसको आजकल हम लोग आप, आ, आ, राजस्व क्षेत्र कहते हैं, और उसके अधीन जो है फिर सीधे गांव को रखा गया। तो हम लोग गांव ले लेते हैं डायरेक्ट, ठीक है। गांव या पटवारी हल्का शब्द का इस्तेमाल भी शुरू हुआ है यहाँ पे अठारह सौ चौवन के बाद, ठीक है। तो हल्का, हल्का के नीचे फिर गांव होता था, ठीक। तो चीफ कमिश्नर जो है गांव के लेवल पे गौटिया ऐसा लिखना चाहिए, गौटिया या मालगुजार। चलिए, तो चीफ कमिश्नर जो है ये नागपुर राज्य का मुखिया था चीफ कमिश्नर, इसके पास बहुत बड़ा आपका सेटअप रहता था, सचिवालय था। चीफ कमिश्नर के अधीन डिप्टी कमिश्नर, छत्तीसगढ़ को जिला बनाया गया और छत्तीसगढ़ को डिप्टी कमिश्नर का, के अधीन रखा गया, ठीक है जायसवाल जी। कमिश्नर, डिप्टी कमिश्नर के अधीन रखा गया और उसके नीचे फिर असिस्टेंट कमिश्नर, ठीक है, असिस्टेंट कमिश्नर, असिस्टेंट कमिश्नर के नीचे फिर तहसीलदार। ये तहसीलदार पद जो है पहली बार अठारह सौ चौवन में निर्मित किया गया, 1854, तहसीलदार। और उसके तहसीलदार के नीचे हल्का हुआ करता था। हल्का में जो है आपका मालगुजार या बढ़कर इत्यादि को नियुक्त करते थे। वो पद जो है बाद में विकसित हुआ है राजस्व निरीक्षक के रूप में। और उसके बाद फिर गांव के स्तर पे पटवारी और आपका गौटिया लोग होते थे। बाद में पटवारी को हल्के का अधिकारी बना दिए, है ना, पटवारी हल्का होता है। तो आपका गांव के स्तर पे गौटिया को रखा गया, तो इस तरह से हम लोगों ने आपका व्यवस्था तैयार किया। नायब तहसीलदार लोग तहसीलदार के ऑफिस में ही रहते थे, असिस्टेंट कमिश्नर लोग डिप्टी कमिश्नर के साथ एसोसिएटेड रहते थे, फील्ड में ज्यादा नहीं भेजा जाता था। बाद में ये व्यवस्था 1861 के बाद, 1861 के बाद ये व्यवस्था फिर से चेंज हुई और फाइनल वो एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम दिखने लगा जो कि आज हम लोग को दिखाई देता है। कैसे? 1861 के बाद छत्तीसगढ़ को संभाग बनाया गया, फिर छत्तीसगढ़ में जिले बने, raipur, BILASPUR, संबलपुर, ठीक है। और ये जो नए जिले बने हैं उसमें डिप्टी कमिश्नर की नियुक्ति की गई और उसके अधीन फिर बाद में डिप्टी कमिश्नर कलेक्टर कहा गया, उसके अधीन एसडीएम की नियुक्ति की गई, सब डिविजनल मजिस्ट्रेट, फिर तहसीलदार, नायब तहसीलदार, राजस्व निरीक्षक, पटवारी, ये पूरा ढांचा बनाया गया और गौंटिया लोग को प्रशासन से अलग कर दिया गया, ठीक है। तो पहले क्या होता था, गौंटिया लोग आपका उपज का जो सोलहवां हिस्सा है वो दस्तूरी के तौर पे अपने पास रखते थे, इसी से उनको सैलरी मिलता था, और गौंटिया लोग राजस्व वसूली में मदद करते थे, इसलिए गौंटिया लोग को मालगुजार भी कहा जाता था। पर ये सब जो है फिर गौंटिया लोग सिर्फ बड़े किसान रह गए, राजस्व वसूली में उनकी भूमिका सीमित कर दी गई। तो ये सब ब्रिटिश लोग का एक्सपेरिमेंट है, ठीक है। तो ये व्यवस्था जो है वो हमारी लागू हो गई। तो ब्रिटिश लोग अब छा चुके हैं, आपका चीफ कमिश्नर और डिप्टी कमिश्नर सिर्फ ब्रिटिश लोग ही होंगे। असिस्टेंट कमिश्नर भारतीय और ब्रिटिश दोनों हो सकते हैं। तहसीलदार पद और उससे नीचे के सभी पद भारतीयों के लिए रखे गए कि इसमें सिर्फ भारतीय लोग रहेंगे, ब्रिटिश लोग को तहसीलदार नहीं बनाएंगे, ठीक है। तो इस तरह से बांट दिया गया। तो raipur का पहला चीफ कमिश्नर था मेंसल, इसके अधीन डिप्टी कमिश्नर बनाया गया चार्ल्स इलियट को, Charles C Elliot. Charles Elliot जो है ये हमारा पहला डिप्टी कमिश्नर है, चार्ल्स इलियट। और चार्ल्स इलियट को डिप्टी कमिश्नरी के साथ साथ एक सेना भी प्रदान की गई, क्योंकि छत्तीसगढ़ में कोई पुलिस नहीं था। पुलिस ना होने की वजह से चार्ल्स इलियट को एक सेना भी प्रदान की गई कैप्टन स्मिथ के नेतृत्व में, कैप्टन स्मिथ, ठीक है। और उसके बाद असिस्टेंट कमिश्नर के पद पे रखा गया गोपाल राव को। गोपाल राव जो अभी तक जिलेदार था, खुद कलेक्टर की तरह रहता था, उसको बना दिया गया असिस्टेंट कमिश्नर। तो गोपाल राव को असिस्टेंट कमिश्नर बनाया। एक और असिस्टेंट कमिश्नर था मोहिबुल हसन, मोहिब उल हसन, मोहिबुल हसन। तो दो कलेक्ट, दो असिस्टेंट असिस्टेंट कमिश्नर थे, एक गोपाल राव जिसको BILASPUR में पोस्टिंग दिया गया, ठीक है, जो पहले raipur का जिलेदार था गोपाल राव, गोपाल राव अंतिम जिलेदार है और उसको असिस्टेंट कमिश्नर के पद पे रख लिया अंग्रेजों ने। क्यों? एक्सपीरियंस, प्रशासन चलाने का एक्सपीरियंस था गोपाल राव को। तो गोपाल राव आनंद को BILASPUR का असिस्टेंट कमिश्नर बनाया, मोहिबुल हसन को raipur का। और उसके बाद फिर तहसीलदारों की नियुक्ति हुई। छत्तीसगढ़ में आपका <clears throat> तीन तहसीलों का स्थापना किया गया था शुरू में, ठीक है, raipur, रतनपुर, धमतरी।
रतनपुर, raipur, धमतरी तीन तहसीलों की स्थापना की गई थी। नॉर्थ में रतनपुर, BILASPUR वाले क्षेत्र, फिर raipur और धमतरी, तीन तहसीलों की प्रारंभ में स्थापना की गई थी। बाद में धमधा और durg दो और तहसीलें बनी। एक्चुअल में आपका धमधा और नव <coughs> धमधा और नवागढ़ को बनाए थे, नवागढ़ को हटा के बाद में durg को तहसील बना दिए। तो धमधा और durg जो है दो नई तहसीलें बनी। तो इस तरह से सेटअप जमता है। रतनपुर, raipur, धमतरी, ये पहले राउंड में तीन तहसीलें बनी और बाद में दो और तहसीलें बनाई गई, धमधा और नवागढ़। धमधा और नवागढ़, धमधा, हाँ धमधा को चेंज किए थे, इसको चेंज करके बाद में durg कर दिए, durg और नवागढ़। हाँ सॉरी पलट गया था वो। तो रतनपुर, raipur, धमतरी, durg और नवागढ़, ये पांच तहसीलों के साथ शुरुआत किए, बाद में तहसीलों की संख्या बढ़ती चली गई। ठीक है, तो अठारह सौ सत्तावन का जब विद्रोह हुआ, अठारह सौ सत्तावन की विद्रोह घड़ी आ गई। अठारह सौ सत्तावन का जब विद्रोह हुआ तो छत्तीसगढ़ में पांच तहसीलें थी। ठीक, और तहसील में तहसीलदार और नायब तहसीलदार हुआ करते थे। इनका एक ही काम था, राजस्व की वसूली करना। न्यायाधीश बनने का काम बाद में। हम्म, मोहिबुल हसन और गोपाल राव, सही है भाई। तो ये व्यवस्था जो है स्थापित की गई। तो नहीं, BILASPUR तहसील नहीं था, इसीलिए तो मैंने एकदम डिटेल में नाम वाम लिखा है, मतलब कंफ्यूजन ना हो। ठीक है, अब देखिए चार्ल्स इलियट जो है वो छत्तीसगढ़ में राजस्व के रिकॉर्ड ठीक करा रहा है, व्यवस्था ठीक कर रहा है। ठीक है, जैसे तैसे करके आपका सरकारी अधिकारियों को ट्रेनिंग दे रहा है कि भाई आप लोग को राजस्व वसूली का काम करना है, MARATHA काल में जो इजारेदारी की व्यवस्था थी उसको बंद करना है, लैंड रिकॉर्ड्स ठीक कीजिए, फसल का डेटा निकालिए, है ना, गिरदावरी आप अपडेट कीजिए, और आप जितना राजस्व निकलता है किसानों के पास डिमांड भेजिए, मालगुजारों का और पटवारियों का सपोर्ट लीजिए, राजस्व वसूल करके हमारे पास भेजिए, हमको एक हिस्सा चीफ कमिश्नर के पास भेजना है। आजकल आप देखेंगे किसानों से कोई लगान वगान वसूलने नहीं जाता है, पर वो जमाना था कि किसानों के लगान से ही पूरे प्रशासन का खर्चा चलता था, यही हमारे राजस्व का मुख्य स्रोत था, है ना। तो ब्रिटिश लोग जो है इसको ऑर्गेनाइज करने में लगे थे कि ज्यादा से ज्यादा लगान की वसूली हो जाए। ठीक है, ब्रिटिश लोग और MARATHA लोग के प्रशासन में एक बेसिक डिफरेंस यही था कि MARATHA लोग जो है लगान वसूली की व्यवस्था को बहुत ऑर्गेनाइज करने का प्रयास नहीं किए।
ज्यादा से ज्यादा वसूली कहीं से भी हो जाए, ऐसा टाइप का था। और इनकी पद स्थापना आपका जान पहचान, भाई भतीजावाद इत्यादि के आधार पर हुई थी। वहीं ब्रिटिश लोग जो है अपने अधिकारियों को आपका ज्यादातर योग्यता के हिसाब से निर्धारित करते थे, है, पोस्टिंग देते थे। बाद में तो एग्जाम लेना भी स्टार्ट कर दिए, शुरू में एग्जाम नहीं भी लेते थे तो भी कोशिश करते थे कि पढ़े लिखे लोगों को रखें। और दूसरा, ये लोग जो है आपका राजस्व व्यवस्था को व्यवस्थित करने का प्रयास किए, ऑर्गेनाइज्ड सिस्टम, इजारेदारी, ठेका पे देने की प्रणाली, ये सबको समाप्त करना शुरू किया। और राजस्व रिकॉर्ड को अच्छा से रखने की वजह से ब्रिटिश लोग का जो रिकॉर्ड्स है वही आजादी के बाद भी इस्तेमाल हो रहा है, जो बेसिक रिकॉर्ड्स हैं जो कल्याण शाह के समय से चले आ रहे थे, ठीक है। तो ये सारा सेटअप हमको देखने को मिलता है। तो 1857 के समय में लगभग ऐसी ही व्यवस्था है, ठीक है। जमींदार लोग अभी भी जमींदार हैं, रा-, MARATHA लोग उनसे टकोली वसूलते थे, ब्रिटिश लोग भी टकोली ही वसूल रहे हैं, पैसे ले रहे हैं बस। जमींदारों के क्षेत्र में आंतरिक हस्तक्षेप नहीं हो रहा। तो 14 रियासतें और 36 जमींदारियां जो छत्तीसगढ़ में है, ये जो है इनके क्षेत्र में कोई खास आपका हस्तक्षेप नहीं किया जा रहा था। 1857 में स्थितियां बदलने लगती हैं। 1857 का विद्रोह, ये भारत के स्तर पे एक बहुत बड़ी घटना है। 1857 का विद्रोह एक सैन्य विद्रोह है। 1857 की क्रांति भी कहा जाता है इसको। ये एक सिपाही विद्रोह से शुरू हुआ था। ब्रिटिश सिपाही, ब्रिटिश सेना के भारतीय सिपाहियों ने विद्रोह किया और स्थिति यह है कि ब्रिटिश लोग का पूरा राज्य लड़खड़ा चुका है, ब्रिटिश लोग अब टिकने वाले नहीं है, हालत बहुत खराब है, ठीक। तो क्या-क्या घटनाएं हुई है उसको हम लोग देखते हैं। 1857, 1857 का विद्रोह छत्तीसगढ़ के संदर्भ में इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि हम लोग देखते हैं ज्यादातर विद्रोह यूपी में हुए हैं। झांसी की रानी लक्ष्मीबाई का विद्रोह, कानपुर, लखनऊ, इलाहाबाद, बरेली, फैजाबाद, पूरा उत्तर प्रदेश विद्रोह कर रहा है और नॉर्थ इंडिया का विद्रोह के रूप में इसको हम लोग याद करते हैं। लेकिन छत्तीसगढ़ जो कि एकदम पिछड़ा हुआ इलाका था, झारखंड जो कि पिछड़ा हुआ इलाका था, यहां पर भी बहुत बड़े पैमाने पे बगावत हुआ है, ठीक है। आपका झारखंड और छत्तीसगढ़ में इतने बड़े पैमाने पर बगावत हुआ है कि आपका मतलब जितने राजा लोगों ने विद्रोह किया है उसका तुलना आप उत्तर प्रदेश से कर सकते हैं, ठीक है। इसकी तुलना में मध्य प्रदेश, गुजरात या दक्षिण भारत इधर उतने विद्रोह नहीं हुए हैं। तो 1857 के मामले में छत्तीसगढ़ को जो है काफी हम लोग अपने हिस्ट्री पे गर्व कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं 1857 का विद्रोह, ठीक है। 1857 के विद्रोह में सबसे पहला और सबसे फेमस विद्रोह है आपका Veer Narayan singh का। Veer Narayan singh का विद्रोह, जिसको हम लोग Sonakhan का विद्रोह भी कहते हैं, ठीक है। Sonakhan विद्रोह, Sonakhan विद्रोह, और Sonakhan विद्रोह के नेता कौन है? Veer Narayan singh।
अब इनके नाम के साथ हमने वीर जोड़ दिया है, बचपन से इनका नाम सिर्फ नारायण सिंह था, Veer Narayan singh। कहानी बहुत पुरानी है। बाहरेंद्र साय के समय से बिंझवार जनजाति के आपके नेता लोग जो हैं Sonakhan के जमींदार रहे। 1819 में जमींदार राम राय, है ना, बिंझवार जनजाति के जमींदार हैं ये, बिंझवार जनजाति से आते हैं। राम राय ने आपका एग्न्यू के खिलाफ विद्रोह किया था, मैक्सन के नेतृत्व में इनको पराजित किया गया था। अठारह में बिंझवार जनजाति के Veer Narayan singh ने Sonakhan में विद्रोह किया है। तो क्वेश्चन पूछता है Sonakhan विद्रोह अठारह सौ सत्तावन, Veer Narayan singh। पर कहानी थोड़े पहले स्टार्ट होती है। कहानी कुछ ऐसी है कि हमारे Veer Narayan singh जो हैं ये काफी लोकप्रिय व्यक्ति थे। Sonakhan में इनका काफी चलता था, बलौदा बाजार क्षेत्र में। Sonakhan कहाँ है? बलौदा बाजार में, है ना। तो Sonakhan में Veer Narayan singh का काफी प्रभाव था, पूरे बलौदा बाजार क्षेत्र में लोग इनको बहुत मानते थे। Veer Narayan singh जो है ये बहुत लोकप्रिय थे। हम्म तो Veer Narayan singh जो है अत्यंत लोकप्रिय थे। फिर क्या हुआ, 1856 में अकाल पड़ा। कहानी यहां से शुरू होती है। 1856 में भयंकर अकाल पड़ा, फसल बर्बाद हो गई। 1856 के अकाल की वजह से आपका फसल बर्बाद होने के कारण किसान लोग भूखे मरने की कंडीशन में आ गए। इतना खराब कंडीशन हो गया कि आपका आ, बारिश का सीजन खत्म होते होते आपका फसल तो बिल्कुल नहीं आया। किसान लोग बोले कि अभी तो फसल बर्बाद हो गया है, लोग भूखों मर रहे कंडीशन में आ गए। तो Veer Narayan singh के पास लोग पहुंचे, कुछ तो मदद किया जाए। इनके पास जितना अनाज था बंटवा दिए, अब इनके पास भी नहीं बचा। फिर ये पता चला कि पिछले साल का जो फसल था उसको आपका व्यापारी लोग को बेचे हैं, और व्यापारी लोग जो हैं उनमें से सबसे फेमस व्यापारी था माखन। तो माखन बनिया जो है ये उस क्षेत्र का सबसे फेमस व्यापारी था, और माखन बनिया का गोदाम था कसडोल में। इस पूरे इलाके से अनाज खरीद के उसने कसडोल में इकट्ठा किया था, और माखन बनिया जो है अंग्रेजों को यानी कि raipur के आपके प्रशासनिक अधिकारियों को अनाज सप्लाई करता था। तो देखिए शहरों को अनाज चाहिए, गांव से मंगवाएंगे और गांव से व्यापारी लोग शहर लेके आएंगे। तो आपका 1856 का अकाल पड़ा था और माखन बनिया अनाज एक्सपोर्ट कर रहा था raipur. अब इनको पता चला कि सारा अनाज जो है वो कसडोल में माखन बनिया के गोदाम में है। 24 अक्टूबर 1856 को इन्होंने जो है <clears throat> हाँ नहीं 24 अक्टूबर नहीं, सितंबर में, सितंबर 1856 को इन्होंने हमला किया कसडोल में और माखन बनिया का गोदाम लूट लिया। ठीक, तो घटनाक्रम कुछ इस तरह से चल रहा है। 1856 में अकाल पड़ा। अकाल के समय में लोगों की मदद करने के लिए Veer Narayan singh ने माखन बनिया का गोदाम लूट लिया।
हाँ दीपेश, स्टेडियम तो raipur में ही है। तो माखन बनिया का गोदाम लूट लिया। अब दो चिट्ठियां चार्ल्स इलियट के पास पहुंची। पहली चिट्ठी थी माखन बनिया की, उसने कहा हमारा गोदाम लूट लिया गया है, एफआईआर दर्ज कीजिए और हमारी सुरक्षा के लिए पुलिस भेजिए। पुलिस तो है नहीं, सेना है, जो भी है भेजिए। दूसरे तरफ Veer Narayan singh का चिट्ठी पहुंचा, उन्होंने कहा हमने गोदाम लूटा है, हमारे यहाँ लोग भूखे मर रहे हैं और ये अनाज इकट्ठा करके बैठा है, हम लोग तो जी पब्लिक को खिलाने के लिए अनाज लूटेंगे और बाद में इसका पैसा भी दे देंगे, इसलिए आप कोई कार्यवाही मत कीजिए। अब चार्ल्स इलियट कंफ्यूज, बोला कौन ऐसा करता है भाई, लूटपाट मचाने बाद ये आदमी बोल रहा है कि हमने लूट लिया है। चार्ल्स इलियट को बाकी अधिकारियों ने सलाह दिया, देखिए सर Veer Narayan singh बहुत फेमस आदमी है, प्रॉब्लम यह है कि हमारा चावल ही लुटाया है <laughs> वो raipur आने वाला था और मार्केट में बिकता तो हम लोग खरीदते, अभी तो मार्केट में प्राइस बढ़ गया है, तो कुछ तो करना पड़ेगा। प्लस आप ब्रिटिश हाकिम हैं, अधिकारी हैं, व्यापारियों के बीच यह संदेश जाना चाहिए कि आप व्यापारियों को प्रोटेक्ट करेंगे। चार्ल्स इलियट बोला हाँ ये भी सही है। तो इलियट ने प्रशासनिक अधिकारी के रूप में फैसला लिया। अब देखिए चार्ल्स इलियट के पास न्यायिक अधिकार भी है। 1861 तक डिप्टी कमिश्नर के पास राजस्व मामलों के, दीवानी मामलों के और फौजदारी मामलों के तीनों प्रकार के न्याय करने के अधिकार हुआ करते थे। यानी कि चार्ल्स इलियट लोगों को मृत्यु दंड भी दे सकता था, इतना तगड़ा अधिकार के साथ उसको भेजे थे। तो डिप्टी कमिश्नर जो है वो सिर्फ आपका राजस्व अधिकारी नहीं था, बल्कि प्रशासनिक अधिकारी और न्यायाधीश भी था। तो एक न्यायाधीश के तौर पे चार्ल्स इलियट ने डिसाइड किया कि डकैती का कांड हुआ है और Veer Narayan singh को गिरफ्तार करेंगे। कैप्टन स्मिथ को भेजा गया। 24 अक्टूबर 1856 को कैप्टन स्मिथ ने Veer Narayan singh को गिरफ्तार कर लिया। कैप्टन स्मिथ सेना अधिकारी है जो पुलिस का काम देख रहे हैं यहाँ पे। तो ये पूरा घटनाक्रम है। अकाल पड़ा, माखन बनिया का गोदाम लूट लिए और Veer Narayan singh, और उसके बाद डिप्टी कमिश्नर चार्ल्स इलियट ने Veer Narayan singh को गिरफ्तार करवा लिया, अब जेल में डाल दिया, ठीक है, डकैती के आरोप में जेल चले गए। इसके बाद क्या हुआ, अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह। 10 मई अठारह सौ सत्तावन को मेरठ में सिपाही विद्रोह हुआ। पूरा उत्तर भारत जो है वो अंग्रेजों के हाथ से निकल गया। ब्रिटिश लोग अपने ही सिपाहियों पे भरोसा नहीं कर पा रहे हैं, बहुत बुरी स्थिति है, ब्रिटिश लोग हार रहे हैं। ऐसे समय में raipur जेल में सिपाहियों की संख्या घटा दी गई, क्योंकि ब्रिटिश सेना जो है उनको डर है कि भारतीय सिपाही लोग बगावत कर सकते हैं। तो बहुत सारे भारतीय सिपाहियों को बर्खास्त कर दिए और जेल का सुरक्षा जो है थोड़ा कमजोर हो गया। Veer Narayan singh जेल से सुरंग लगा के भाग गए, ठीक है। तो आपका 27 अगस्त अठारह सौ सत्तावन को Veer Narayan singh जेल से सुरंग लगा के भाग गए। लेकिन आपका पिछले 24 अक्टूबर से 27 अगस्त तक क्या बदला था? काफी कुछ बदल गया था। आपका Veer Narayan singh जैसे ही जेल गए, महाराज साय नाम का एक व्यक्ति डिप्टी कमिश्नर चार्ल्स इलियट से मिलने आया। ये महाराज साय कौन है? महाराज साय जो है ये Veer Narayan singh का चचेरा भाई है और देवरी का जमींदार है। देवरी वहीं पड़ोस में ही है, दूसरा जमींदारी Sonakhan के बगल में। Sonakhan अनेक जमींदारियों से घिरा हुआ है। बगल में देवरी का जमींदार महाराज साय, उसके बाद उत्तर में बिलाईगढ़, फिर कटंगी, भटगांव, ये सारे जमींदार लोग Veer Narayan singh की पॉपुलैरिटी से जलते हैं। इनको लगता है Veer Narayan singh इतना पॉपुलर है, कल के दिन हमारे किसान लोग भी बोलेंगे कि हम लोग उधर Sonakhan में रहेंगे, हम लोग को टैक्स नहीं मिलेगा। मतलब ये लोग कुल मिला करके Sonakhan पे कब्जा करना चाहते हैं। प्लस एक बात प्रचलित है कि Sonakhan में सोना मिलता है, इसलिए लोग Sonakhan पे कब्जा करना चाहते हैं। लेकिन करे कैसे, सैनिक तो है नहीं इनके पास भी। तो ये लोग अंग्रेजों के पास जा रहे हैं, बोल रहे हैं देखिए Sonakhan के जमींदार ने तो बगावत कर दिया है, उसने डकैती डाल दी है, अभी आप एक काम करो, उसका जमींदारी आप मेरे को दे दो, मैं आपको बहुत सारे पैसे दूंगा। तो देवरी के जमींदार महाराज साय ने Sonakhan पे कब्जा करने का षड्यंत्र किया और उसने अंग्रेजों को पटा भी लिया कि Sonakhan मुझे दिया जाए, ठीक है। और इसी बीच में आपका जो है अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह हुआ और अगस्त अठारह सौ सत्तावन को Veer Narayan singh भाग गए। Veer Narayan singh Sonakhan पहुंचे और महाराज साय के लोगों को मारपीट के भगा दिया, चलो भगो यहां से। और इन्होंने Sonakhan की पहाड़ियों में मोर्चा जमा लिया, बोला अब अंग्रेज लोग हमला करेंगे, अब हम लोग मुकाबला करेंगे। चार्ल्स इलियट को यह लगा कि ये तो बड़ा चैलेंजिंग कंडीशन हो गया यार। तो चार्ल्स इलियट जो है, इन्होंने कैप्टन स्मिथ को बुलाया, आप तीन सौ घुड़सवार लो और तुरंत जाओ और Veer Narayan singh को गिरफ्तार करो। तो स्मिथ जो है Veer Narayan singh को गिरफ्तार करने निकल पड़ा। वहां जाने के बाद पता चला कि Sonakhan में जबरदस्त सपोर्ट है, लड़ाई होगा तो बड़ा दिक्कत हो जाएगा। फिर ब्रिटिश सिपाहियों को रहने के लिए जगह नहीं मिल रही है कहीं पे, है ना, कैंप करने के लिए, बहुत रिस्की सिचुएशन है। तो देवरी के जमींदार महाराज साहब अपने साथियों के साथ आए, अंग्रेजों को सपोर्ट किए। फिर आ, आ, कटंगी, बिलाईगढ़, भटगांव, यहाँ के जमींदार लोग भी अंग्रेजों को सपोर्ट करना शुरू किए। तो अंग्रेज लोग जो है उनको इस पूरे एरिया की खबर मिलने लगी, अनाज का सप्लाई आ गया और अंग्रेज लोग मोर्चा जमा लिए। तो ब्रिटिश लोग नीचे नदी के पास मोर्चा जमाए हैं, ऊपर पहाड़ी में नारायण सिंह लोग मोर्चा जमाए हैं, बीच में है Sonakhan गांव। कैप्टन स्मिथ ने डिसाइड किया कि सीधे हमला करने में रिस्क है, पता नहीं कितने लोग हैं और कितना हथियार वगैरह रखे हैं, कुछ आइडिया नहीं है। तो कैप्टन स्मिथ ने एक डिसीजन लिया, बहुत फेटफुल डिसीजन। Sonakhan गांव को खाली कराया गया और उसमें आग लगा दिया। दूर दूर तक आग का लपट दिख रहा है। पहाड़ के ऊपर से Veer Narayan singh भी देख रहे हैं, घर जल रहा है। Veer Narayan singh को रात में ये रियलाइज हुआ कि अगर ये लड़ाई शुरू हुई तो बहुत सारे लोग मरेंगे और वैसे भी हमारे सारे पड़ोसी तो हमारे दुश्मन ही हैं, ठीक है। तो Veer Narayan singh सुबह सुबह अकेले उतरे और दो दिसंबर अठारह सौ सत्तावन को इन्होंने कैप्टन स्मिथ के सामने सरेंडर कर दिया और इन्होंने कहा कि एक ही शर्त है, ब्रिटिश सेना तुरंत यहां से वापस लौटेगी, किसी भी व्यक्ति को परेशान नहीं किया जाएगा। कैप्टन स्मिथ ने कमिटमेंट दिया और Veer Narayan singh को गिरफ्तार करके ले गए। ये बात जब उनके साथियों को पता चले, वो लोग बहुत दुखी हुए। स्पेशली उनका बेटा गोविंद साय जो है वो भड़क गया, बोले ये क्या, मतलब हम लोग लड़ाई कर रहे थे, अभी तो हारने की स्थिति आ गई। तो गोविंद साय अपने सिपाहियों को लेकर के वहां से चले गए और Veer Narayan singh को लेकर के ब्रिटिश लोग वापस raipur आ गए। raipur में चार्ल्स इलियट के दफ्तर में, मतलब उनके अदालत में उसको पेश किया गया। चार्ल्स इलियट ने Veer Narayan singh को फांसी की सजा सुनाई, एक ही हियरिंग में। अंग्रेज लोग बोलते हैं ना बहुत कानून वानून का शासन है, ये लोग भी सब बदले की भावना से काम करते थे। एक हियरिंग में इन्होंने Veer Narayan singh को फांसी की सजा सुना दी और 10 दिसंबर अठारह सौ सत्तावन को जयस्तंभ चौक में Veer Narayan singh को फांसी दे दी गई। इनको साम्राज्य का विरोधी और विद्रोही घोषित किया गया कि आपने ब्रिटिश साम्राज्य के खिलाफ विद्रोह किया है, और इनको फांसी पर चढ़ा दिया। तो 10 दिसंबर अठारह सौ सत्तावन को Veer Narayan singh को फांसी पे चढ़ाया गया। ये है, अब खुले में फांसी पे चढ़ाया गया ताकि पब्लिक में मैसेज जाए कि जो ब्रिटिश सरकार के खिलाफ विद्रोह करेगा उसका यही हाल होगा, और लाश को लटके रहने दिए बहुत देर तक। तो इस तरह से Veer Narayan singh अठारह सौ सत्तावन विद्रोह के प्रथम शहीद हैं। अठारह सौ सत्तावन विद्रोह के प्रथम शहीद Veer Narayan singh। तो देखिए कहानी में काफी ट्विस्ट्स एंड टर्न्स हैं। वैसा क्लासिक लड़ाई नहीं मिलेगा जैसे कि झांसी की रानी लक्ष्मीबाई सेना के साथ लड़ाई कर रही है, क्योंकि इतनी बड़ी सेना ही नहीं है। पर Veer Narayan singh जो है पब्लिक फिगर है, अपने लोगों को बचाने के लिए इन्होंने अपना जान बलिदान कर दिया, ऐसा टाइप के हीरो है। ठीक है, तो जान लेना ही क्वालिटी नहीं होता है, जान देना भी होता है। इसीलिए Veer Narayan singh को जो है आपका छत्तीसगढ़ के महान नेता के रूप में याद किया जाता है। उन्नीस सौ सतासी में इनके ऊपर डाक टिकट जारी हुआ है ना, इनके नाम से स्टेडियम है, जैसा कि बता रहे हैं Veer Narayan singh स्टेडियम है, है ना। और Veer Narayan singh को बिल्कुल वैसे ही याद करते हैं जैसे झारखंड में बिरसा मुंडा को याद करते हैं। पर अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह तो अभी शुरू ही हुआ है। तो पहले विद्रोही है Veer Narayan singh। Sonakhan का विद्रोह आप लोग समझिए, अठारह सौ छप्पन में इन्होंने माखन बनिया गोदाम लूटा, अठारह सौ छप्पन में कैद कर लिए गए, अठारह सौ सत्तावन में इन्होंने जेल से भाग करके विद्रोह किया। ठीक है, इनके सारे विरोधी जो थे, आ, आपका कटंगी और देवरी, बिलईगढ़, भटगांव, इवन शिवरी नारायण के जमींदार तक ने इनका विरोध किया और अपने विरोधियों के विरोध के बावजूद भी Sonakhan में टिके रहे। अंत में कैप्टन स्मिथ ने इनको गिरफ्तार किया और दस दिसंबर को इनको फांसी दे दी। पर Veer Narayan singh का स्टोरी जो है, it's a different kind of story. Govind Singh जो Veer Narayan singh के बेटे थे, गोविंद सिंह ने विद्रोह जारी रखा। वो Sonakhan से अपने साथियों के साथ चले गए। Sonakhan का जमींदारी महाराज साय को मिल गया, देवरी के जमींदार। ठीक, अब देखिए गोविंद सिंह जो है वो वहां से सराईपाली चले गए Sonakhan से, और सराईपाली से आपका संबलपुर, संबलपुर क्षेत्र में Surendra sai का विद्रोह चल रहा था। Surendra sai बड़े पैमाने के विद्रोही हैं, उनका विद्रोह झांसी की रानी के बराबर का है। भयंकर गुरिल्ला वारफेयर के साथ लड़ाई करें। गोविंद साय वहां पे लंबे समय तक लड़ाई करते रहे और फाइनली जब उनको मौका मिला तो उन्होंने महाराज साय के ऊपर हमला किया और उनके घर में घुस करके सर काट दिया। तो गोविंद सिंह ने अठारह सौ अंठावन में महाराज साय की हत्या कर दी और महाराज साय की हत्या के बाद इन्होंने देवरी और Sonakhan दोनों पे दावा किया। अठारह सौ उनसठ में, 1859 में ब्रिटिश लोगों ने गोविंद साय को आ, या गोविंद सिंह को जो है समझौता करने का ऑफर दिया और गोविंद सिंह को वापस से Sonakhan का जमींदार बना दिया। ठीक, तो फाइनली Sonakhan का जमींदारी जो है वो गोविंद सिंह को मिल गया, जो Veer Narayan singh के पुत्र थे, 1859 में। और अंग्रेज लोग समझ भी गए थे, जैसे Veer Narayan singh के ऊपर अपराध का उन्होंने चार्ज लगाया, लेकिन पब्लिक ने Veer Narayan singh को सपोर्ट किया। गोविंद सिंह के ऊपर भी उनसे भी गंभीर अपराधों के चार्ज लग रहे थे, मर्डर का चार्ज था, लेकिन अंग्रेजों ने डिसाइड किया कि ये चार्ज नहीं लगाएंगे। क्यों? पॉपुलैरिटी भी कोई चीज होती है। <laughs> क्योंकि अगर गोविंद सिंह के ऊपर ये चार्जेस लगाए और फांसी पे टांग दिए तो फिर अगला आदमी विद्रोह करेगा, इसलिए गोविंद सिंह को उन्होंने राज्य वापस दे दिया और मर्डर चार्जेस वापस ले लिया। तो इस तरह से आपका Sonakhan का विद्रोह कंप्लीट होता है 1859 में, गोविंद सिंह को जमींदार बनाने के साथ में। ठीक है, Sonakhan विद्रोह के बाद आता है Surendra sai का विद्रोह। संबलपुर में Surendra sai का विद्रोह, संबलपुर विद्रोह या Surendra sai का विद्रोह। Surendra sai का विद्रोह और भी कॉम्प्लिकेटेड है। Surendra sai का विद्रोह और कॉम्प्लिकेटेड और खतरनाक है। इसमें छत्तीसगढ़ की पॉलिटिक्स के बहुत गंभीर रंग डूबे हुए हैं। चलिए देखते हैं। Surendra sai की कहानी बहुत पहले शुरू होती है। संबलपुर राज्य जो है इसका राजा था विक्रमदेव। ठीक, अवैध रूप से इसको बनाया गया था राजा। असल में क्या था कि संबलपुर के राजा की मृत्यु हो गई और अंग्रेजों ने जो है अपने कठपुतली को यहां पे शासक के रूप में प्रमोट किया, सपोर्ट किया, बोला कि तुम शासक बन जाओ। और ये बात जो है संबलपुर में बगावत को लेकर के आई। Surendra sai काफी यंग थे। Surendra sai और उनके चाचा बलभद्र दाऊ, इन्होंने विद्रोह कर दिया। हाँ, ये लोग गोंड जमींदारों के मुखिया थे। इन्होंने राजा के खिलाफ बगावत कर दिया 1827 में, काफी पहले। अब देखिए राजा और आपका, अ, Surendra sai के बीच में भयंकर युद्ध हुआ और इस युद्ध में बलभद्र दाऊ जो है वो मारे गए।
तो बलभद्र दाऊ जो है वो पहली लड़ाई में वीर गति को प्राप्त हुए। अब बलभद्र दाऊ का बदला लेने के लिए Surendra sai ने जो है एक बार फिर से आक्रमण किया और जरियाब सिंह जो वहां का जमींदार था उसकी हत्या कर दी। Surendra sai को हत्या के दोषी पाया गया और खोजना शुरू किया। अंत में Surendra sai पकड़े गए और इनको जेल भेज दिया गया। ठीक, तो Surendra sai जो है पहले ही बगावत कर चुके हैं, लेकिन ब्रिटिश लोग के खिलाफ डायरेक्ट बगावत नहीं किए थे, संबलपुर के राजा के खिलाफ किए थे। अभी अठारह सौ उनचास में, 1849 में डलहौजी ने संबलपुर राज्य का ब्रिटिश साम्राज्य में विलय कर लिया। विलय सिद्धांत संबलपुर। और इस ड्यूरेशन में हमारे Surendra sai Hazaribagh jail में बंद थे। ठीक, तो पहले इन्होंने विद्रोह किया Surendra sai ने और हजारीबाग जेल में ऑलरेडी बंद थे। फिर क्या हुआ, अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह। 31 अक्टूबर अठारह सौ सत्तावन को विद्रोहियों ने हजारीबाग जेल पे कब्जा कर लिया और उसका दरवाजा खोल दिया, बोले जिसको जहां जाना है जाओ। और Surendra sai पैदल चलते हुए पहुंच गए संबलपुर। ठीक, तो Surendra sai Hazaribagh jail तोड़ करके संबलपुर पहुंचे और आपका नवंबर अठारह सौ सत्तावन से विद्रोह शुरू हो गया। ठीक है, Surendra sai के साथ उनके भाई छबील साय भी थे। ठीक है, छबील साय, कुंजल साय, इस तरह से पूरा जो फैमिली था वो एक साथ था। Sonakhan से गोविंद सिंह भी थोड़े समय बाद आ गए। ठीक है, Sonakhan से गोविंद सिंह आ गए। दिसंबर अठारह सौ सत्तावन में Veer Narayan singh की मृत्यु हुई, गोविंद सिंह इनसे आके मिल गए। सारंगढ़ में राजकुमार कमल सिंह, इन्होंने बगावत किया था, कमल सिंह भी इनके साथ आके मिल गए। तो एक पूरा ग्रुप तैयार हो गया। बरगढ़, सारंगढ़ और आपका Sonakhan, इन सभी क्षेत्रों से विद्रोही Surendra sai के पास आए। और Surendra sai ने गुरिल्ला वारफेयर का टेक्निक अपनाया, छुप छुप के हमला करना शुरू किया। लेकिन इनके विरोध में भी एक ग्रुप तैयार हो रहा था। दूसरे साइड ब्रिटिश सेनापति लोग थे, जो कटक से ब्रिटिश फौज आई थी, और ब्रिटिश फौज के साथ साथ रायगढ़ के शासक देवनाथ सिंह और सारंगढ़ के राजा संग्राम सिंह ने अंग्रेजों का सपोर्ट करना शुरू किया। अब दोनों साइड से लड़ाई चल रही है। ठीक है, अभी अंग्रेजों को अंदर से इंफॉर्मेशन मिला कि कोणापाली के पास इन लोग जो है पड़ाव डाले हुए हैं Surendra sai लोग, और यहां पर एक भयानक युद्ध हुआ। ब्रिटिश लोग अचानक हमला किए और छबील साय की मृत्यु हो गई। तो इस तरह से Surendra sai का भी स्ट्रेंथ घट रहा है, लेकिन ब्रिटिश लोग भी बहुत परेशान हैं, उनको Surendra sai कहीं मिल नहीं रहे हैं, जंगलों में ही घूम रहे हैं और अप, अपने विरोधियों के ऊपर छांट छांट के हमले कर रहे हैं। तो ये गुरिल्ला वारफेयर लंबे समय तक चला। ब्रिटिश अधिकारी फॉरेस्टर जो है वो काफी समय तक इसमें बिजी रहा। फिर अठारह सौ बासठ में एक नए अधिकारी की नियुक्ति की गई जिसका नाम था इम्पे। इम्पे जो था उसने स्ट्रेटजी चेंज कर दिया। कैप्टन इम्पे ने Surendra sai के पास संदेश भेजा, बोला आप अगर विद्रोह करते रहेंगे तो हम लड़ते रहेंगे, तो आप अगर ये वादा करें कि आप जो है किसी भी राजा को नुकसान नहीं पहुंचाएंगे, तो हम ये वादा करते हैं कि आपके सभी साथियों को छोड़ देंगे, लेकिन आपको गिरफ्तार होना पड़ेगा। अगर आप शांतिपूर्ण तरीके से गिरफ्तार होंगे तो हम वादा करते हैं कि आपको न्यायिक प्रक्रिया के द्वारा ही सजा मिलेगा, कोई भी ऐसे Veer Narayan singh की तरह जबरदस्ती फांसी में नहीं लटकाएंगे। तो Surendra sai ने फाइनली आत्मसमर्पण कर दिया 1864 में, लेकिन इम्पे को बर्खास्त कर दिए। अंग्रेज लोग इम्पे को हटा दिए। इम्पे ने वादा किया था, इम्पे को ही हटा दिए और नए अधिकारी को भेजे। और फाइनली ये हुआ कि आ, इनको जो है असीरगढ़ जेल भेज दिया गया, असीरगढ़ मध्य प्रदेश, और वहां पर अठारह सौ चौरासी तक इनको जेल में बंद करके रखे। अठारह सौ चौरासी में इनकी मृत्यु है Surendra sai की। तो 20 साल तक जेल में रहे और ये अंतिम शहीद माने जाते हैं। ठीक है, अठारह सौ सत्तावन विद्रोह के अंतिम शहीद। तो Surendra sai Sambalpur के विद्रोही हैं। ठीक है, आपका पहले ही विद्रोह करके ये जेल भेजे जा चुके थे। ठीक है, हजारीबाग जेल में बंद थे। हजारीबाग जेल से ये अठारह सौ सत्तावन में फरार हो गए। कहानी इनकी पुराने समय से चल रही है। अठारह सौ सत्ताईस में Surendra sai विद्रोह किए थे और आपका हजारीबाग जेल में बंद कर दिए गए थे। हजारीबाग जेल से भागने के बाद इन्होंने गुरिल्ला युद्ध प्रणाली का इस्तेमाल किया, छापामार युद्ध, और अंग्रेजों के खिलाफ एक पूरा कोएलिशन बनाया। इनके कोएलिशन में, यानी इनके महागठबंधन में, नहीं, महागठबंधन सुने कि नहीं? इनके महागठबंधन में Sonakhan के गोविंद सिंह और सारंगढ़ के कमल सिंह और बरगढ़ के शासक ढेर सारे लोग हैं, और इनके विरोध में रायगढ़ के देवनाथ सिंह और सारंगढ़ के संग्राम सिंह हैं, और आपका ब्रिटिश, अ, अ, सेनापति लोग हैं, है ना, ब्रिटिश, अ, कंपनी को इधर भेजा गया लड़ने के लिए। भयंकर लड़ाई के बाद फाइनली अठारह सौ चौसठ में इन्होंने सरेंडर किया है। अठारह सौ चौसठ में इनको गिरफ्तार कर लिया गया और अठारह सौ चौरासी में असीरगढ़ में इनकी मृत्यु हुई है। तो देखिए, ब्रिटिश लोगों ने वादा तो किया था, पर उन्होंने अपना वादा तोड़ दिया था। समय के साथ इनके सहयोगी कम होते जा रहे थे, भाई लोग मर गए लड़ाई में, गोविंद सिंह समझौता कर लिया अंग्रेजों से, कमल सिंह की भी मृत्यु हो गई। तो फाइनली आपके जो है, आ, इन्होंने सरेंडर किया, इनके साथियों को तो छोड़ दिए, लेकिन इनको जो है नहीं छोड़े, इनको जेल में बंद करके रखे। तो ये है Surendra sai की कहानी। Surendra sai के बाद आपका आता है सोहागपुर का विद्रोह और आपका उदयपुर का विद्रोह। चलिए उदयपुर को देखते हैं। उदयपुर का विद्रोह, उदयपुर विद्रोह जो है ये बेसिकली धर्मजयगढ़ में सेंटर्ड था। उदयपुर विद्रोह का केंद्र है धर्मजयगढ़। धर्मजयगढ़ उदयपुर की राजधानी है, ठीक है। तो उदयपुर पहाड़ियों में आपका धर्मजयगढ़ राज्य था। धर्मजयगढ़ के राजकुमारों ने विद्रोह किया, इसी को बोलते हैं उदयपुर के राजकुमारों का विद्रोह। उदयपुर के तीन राजकुमार हैं, एक का नाम है धीरज सिंह, कल्याण सिंह और तीसरे का नाम है शिवराज सिंह।
धीरज सिंह, कल्याण सिंह, शिवराज सिंह। तो देखिए उदयपुर के तीन राजकुमार हैं, हाँ, ये लोग राजा बनने वाले हैं, धीरज सिंह, कल्याण सिंह, शिवराज सिंह। अभी क्या है कि sarguja रियासत जो है, sarguja रियासत के राजा हैं रामानुज शरण और उनके दीवान का नाम है विंध्येश्वरी प्रसाद। विंध्येश्वरी प्रसाद सिंह देव बहुत ही चतुर व्यक्ति हैं, पूरा sarguja रियासत उनकी उंगलियों पर चलता है। और विंध्येश्वरी प्रसाद सिंह देव ने डिसाइड किया कि उदयपुर पे कब्जा करना है, पर कैसे कब्जा करें, यहां तो तीन तीन राजकुमार है, कोई ना कोई तो राजा बन ही जाएगा। तो विंध्येश्वरी प्रसाद सिंह देव ने एक षड्यंत्र किया। विंध्येश्वरी ने ये अफवाह फैलाई कि ये लोग मानव बलि देते हैं, ह्यूमन सेक्रीफाइस। अंग्रेज लोग इस बात को बिल्कुल पसंद नहीं करते थे। मानव वध या मानव बलि के आरोप पे इन तीनों को बंद कर दिया गया हजारीबाग जेल में। हजारीबाग जेल का तो कहानी आप जानते ही हैं। इकतीस अक्टूबर अठारह सौ सत्तावन को हजारीबाग जेल तोड़ दिया गया, ठीक है, और तीनों राजकुमार आ गए बाहर और ये लोग उदयपुर में बगावत कर दिए। आदिवासियों की सहायता से इन्होंने sarguja रियासत पे हमला कर दिया और पूरे धर्मजयगढ़ क्षेत्र पे कब्जा कर लिया। एंटर ब्रिटिश। ब्रिटिश लोग झारखंड क्षेत्र में आपका विद्रोह का दमन करने का प्रयास कर रहे हैं। कैप्टन डाल्टन को इस क्षेत्र का अधिपति बनाया गया है। कैप्टन डाल्टन जो है उसका काम है विद्रोह दबाना। डाल्टनगंज झारखंड में इसी के नाम पे है। तो डाल्टन ने जो है स्थानीय राजाओं का सपोर्ट लेना शुरू किया और दो राजा लोग सपोर्ट में आए, ठीक, एक तो sarguja का और दूसरा रायगढ़ का। sarguja के विंध्येश्वरी प्रताप सिंह देव और रायगढ़ के देवनाथ सिंह, दोनों ने अंग्रेजों का सपोर्ट किया। दोनों तरफ से इन्होंने घेर लिया किसको, उदयपुर को, और धर्मजयगढ़ पे कब्जा कर लिया। धीरज सिंह और कल्याण सिंह लड़ाई के दौरान मारे गए। शिवराज सिंह को गिरफ्तार किए और काला पानी का सजा दे दिए अंडमान निकोबार, ठीक है, अंडमान में सेल्युलर जेल भेज दिए, वहीं इनकी मृत्यु हो गई। तो यह है उदयपुर के राजकुमारों का विद्रोह। उदयपुर के राजकुमारों का विद्रोह यहीं से शुरू होता है। विंध्येश्वरी प्रताप, विंध्येश्वरी प्रताप सिंह देव जो है ये sarguja का दीवान था, इसको चाहिए था, तो इसने इनके ऊपर मानव वध का आरोप लगाया, मानव बलि का आरोप। किस पे? उदयपुर के तीनों राजकुमारों पे, और इनको जेल में बंद कर दिया गया। इकतीस अक्टूबर अठारह सौ सत्तावन, ठीक है, इकतीस अक्टूबर अठारह सौ सत्तावन को Surendra sai के साथ ये लोग भी जेल से भाग गए, ठीक है, हजारीबाग जेल से ये लोग फरार हो गए और फरार होकर के इन्होंने बगावत कर दिया। इस बगावत में अंग्रेजों का सपोर्ट किया विंध्येश्वरी प्रताप और देवनाथ सिंह, sarguja के विंध्येश्वरी प्रताप और रायगढ़ के देवनाथ सिंह। विंध्येश्वरी प्रताप सिर्फ दीवान है, राजा नहीं है।
और रायगढ़ का देवनाथ सिंह राजा है। ये दोनों ने अंग्रेजों का सपोर्ट किया, दोनों राजकुमार मारे गए, धीरज सिंह और कल्याण सिंह। शिवराज सिंह को काला पानी की सजा हुई और इस तरह से उदयपुर का विद्रोह समाप्त होता है। विंध्येश्वरी प्रताप को अंग्रेजों का सपोर्ट करने के लिए राजा बहादुर सितारे हिंद की उपाधि दी गई। वह सितारे हिंद मतलब हिंद का तारा, द स्टार ऑफ इंडिया, और इनको बहुत बड़ा जागीर भी दिया गया उदयपुर क्षेत्र में। तो विंध्येश्वरी प्रताप सक्सेसफुल है। कैप्टन डाल्टन का नाम आता है, डाल्टन ने इन लोगों को पराजित किया था और उस समय ये झारखंड एजेंसी में आता था, मतलब ईस्टर्न एजेंसी कहा जाता है इसको, ठीक है। रघुवीर प्रसाद की पुस्तक है जिसका नाम है झारखंड झंकार, उसमें इन लोगों के विद्रोह का लंबा चौड़ा जिक्र है। झारखंड झंकार बाई रघुवीर प्रसाद। सोहागपुर का विद्रोह, सोहागपुर का विद्रोह, सोहागपुर विद्रोह जो है ये बहुत छोटा सा विद्रोह है। सोहागपुर sarguja क्षेत्र में है, ठीक है। सोहागपुर, सोहागपुर बड़ा ही यूनिक टाइप का जगह है, मतलब यहाँ पे क्यों विद्रोह हुआ ये समझना थोड़ा सा मुश्किल है, क्योंकि बहुत छोटा सा जगह है, कोई ज्यादा ध्यान नहीं देता था। तो हुआ यूं कि रंगोजी बापू, रंगोजी बापू जो है सतारा के वकील थे, सतारा में रहते थे, और रंगोजी बापू जो है ये अंग्रेजों के खिलाफ बगावत करना चाहते थे क्योंकि सतारा को अंग्रेजों ने कब्जा कर लिया था। तो सतारा से रंगोजी बापू जो है वो छत्तीसगढ़ आए और सोहागपुर में इन्होंने छत्तीसगढ़ के बहुत सारे, अ, जमींदारों को इकट्ठा किया और गुरूर सिंह रणमत के नेतृत्व में सारे जमींदार लोग जो हैं वो रंगोजी बापू के साथ विद्रोह करने के लिए तैयार हो गए। इन्होंने एक छोटी सी सेना बनाई और सेना के साथ इन्होंने आगे चल करके संबलपुर क्षेत्र में प्रवेश किया, ठीक। बाद में ये लोग झारखंड गए, वहां पर इन्होंने रांची पे भी कब्जा कर लिया और रांची पे कब्जा करने के बाद हजारीपुर, हजारीबाग जेल तोड़ने का क्रेडिट भी इन्हीं को जाता है, ठीक है। हाँ, काला पानी क्या है भाई, किसी को पता है काला पानी? ब्रिटिश लोग जानते थे कि भारत में कई ऐसे लोग हैं जिनको किसी जेल में बंद किया जाता है तो लोग जेल तोड़ के भाग सकते हैं। जैसे हजारीबाग जेल तोड़ के सब लोग भाग रहे हैं, देख रहे हैं, Surendra sai हजारीबाग, <laughs> उदयपुर के राजकुमार, ये लोग सब तोड़ के आ गए। तो इनका कहना है कि जो सबसे खतरनाक लोग हैं उनको हम ऐसी जगह पे कैद करेंगे कि वो लोग कभी भारत आ ही ना सके। तो उसके लिए ब्रिटेन भेजना पड़ेगा, ब्रिटेन बहुत दूर है। तो इन्होंने अंडमान द्वीप के ऊपर में एक छोटा सा जेल बनाया जिसका नाम था सेल्यूलर जेल, और उस जेल के अंदर भारत के सबसे डेंजरस कैदियों को रखा जाता था। डेंजरस मतलब ऐसे नहीं कि किसी को मार डालेंगे, डेंजरस ऐसे कि अगर ये छूट गए तो इनको पब्लिक बहुत सपोर्ट करेगी, ये लोग हीरो हो जाएंगे, तो हीरो लोग को उधर भेज देते थे। तो भारत में अंग्रेजी राज्य के जो विरोधी थे उनको सबको अंडमान भेजा जाता था, इसी को बोलते थे काला पानी। काला पानी मतलब आपका दूर क्षेत्र में बंद करके रखना। तो शिवराज सिंह को काला पानी भेजे थे। सुहागपुर, रंगोजी बापू और गुरूर सिंह रणमत, इन दोनों के नेतृत्व में सुहागपुर में विद्रोह हुआ और ये लोग झारखंड प्रवेश किए, रांची पे कब्जा कर लिए और हजारीबाग जेल को तोड़ दिए और इन्हीं की वजह से ये सारे लोग रिहा हुए थे। ठीक है, हम्म, वेरी गुड, काफी डिटेल में दिया है भाई साहू जी ने काला पानी क्या होता है। तो सुहागपुर विद्रोह में दो, दो व्यक्ति इंपॉर्टेंट हैं, रंगोजी बापू और गुरु सिंह रणमत, और आपका इन लोगों ने झारखंड विद्रोह में भाग लिया था। डाल्टन ने इन लोगों को भी पराजित कर दिया। कैप्टन डाल्टन के नेतृत्व में ब्रिटिश लोगों ने इनको हरा दिया। उसके बाद ये लोग कभी देखे नहीं गए। इसके बाद आता है raipur सिपाही विद्रोह। raipur सिपाही विद्रोह ये बहुत छोटा सा विद्रोह है लेकिन काफी इंटरेस्टिंग है। raipur में थर्ड नेटिव इन्फेंट्री जो है ये बेस्ड थी और इरेगुलर कैवलरी थी, नागपुर इरेगुलर कैवलरी। इन्फेंट्री मतलब पैदल सैनिक और कैवलरी मतलब घुड़सवार सेना। तो तीसरी अनियमित सेना के सिपाही लोग raipur में थे, थर्ड, थर्ड इरेगुलर इन्फेंट्री। तो raipur में आपका सिपाही लोगों के बीच में भी ये बात चल रही थी कि उत्तर भारत में सिपाही लोगों ने बगावत किया है चर्बी वाले कारतूसों को लेकर के, और अपने देश में अपना राज स्थापित करने की बात चल रही है, हम लोग को भी कुछ करना चाहिए। इसी बीच में Veer Narayan singh भाग गए, Veer Narayan singh का विद्रोह हुआ। 10 दिसंबर को Veer Narayan singh को फांसी पे चढ़ा दिए। 10 दिसंबर अठारह सौ सत्तावन को जब Veer Narayan singh को फांसी पे चढ़ाया गया तो raipur बटालियन के जितने भी आपके आ, आ, लोग थे वो वहां पे उपस्थित थे, सारे सिपाही वहां पे थे। सिपाही लोग को लगा कि भारत जो है वो बदल रहा है, विद्रोह हो रहा है अंग्रेजों के खिलाफ, अंग्रेजों को मार भगाने का समय आ गया है। ये सिपाही लोग बहुत लंबे समय से अंग्रेजों का नस्ली भेदभाव झेल रहे थे। अंग्रेज लोग इनको गालियां देते थे, सैलरी कम देते थे, खाने को ठीक से नहीं देते थे, और सबसे बड़ी बात इनके धार्मिक प्रतीक चिन्हों पे ऑब्जेक्शन करते थे, न टीका लगाने नहीं देते थे, है ना। तो इस तरह से अंग्रेजों के नस्लीय भेदभाव और प्रताड़ना से सिपाही लोग हमेशा से परेशान थे। लेकिन जब Veer Narayan singh की मृत्यु हुई तो सिपाही लोगों का अभिमान जाग गया कि यार ये क्या हो रहा है, हमारे देशवासियों को ऐसे मारा जा रहा है। तो सिपाही लोगों में बगावत की आग जो है वो सुलगने लगी और आपका 18 जनवरी अठारह सौ अंठावन को raipur में सिपाहियों ने विद्रोह किया। तो देखिए raipur के सिपाही नस्लीय भेदभाव से पहले से परेशान थे। अंग्रेज लोग उनसे, उनके साथ खराब व्यवहार करते थे। नस्लीय भेदभाव समझ रहे हैं, जैसे जाति के आधार पर गालियां दी जाती हैं, अंग्रेज लोग नस्ल के आधार पर गालियां देते थे, बहुत नीचा दिखाते थे।
10 दिसंबर अठारह को Veer Narayan singh को जब फांसी पे चढ़ाया गया तो भारतीय सिपाही लोग भड़क गए और Hanuman singh के नेतृत्व में विद्रोह करने की योजना बनी। Hanuman singh ने अपने साथियों को बोला कि हम लोग बगावत करेंगे, जैसे मंगल पांडे ने किया था वैसे ही। 18 जनवरी अठारह को Hanuman singh अपने साथियों के साथ ब्रिटिश अधिकारियों पे हमला बोल दिए। सबसे पहला अधिकारी था सार्जेंट मेजर। सार्जेंट मेजर जो है वो सूबेदार स्तर का अधिकारी होता है, मतलब आपका नॉन कमीशन्ड ऑफिसर होता है। सार्जेंट मेजर सिडवेल सबसे ज्यादा अब्यूसिव और लोगों को परेशान करने वाला बंदा था, और दूसरी बात वही उपलब्ध भी था। तो 18 जनवरी अठारह को Hanuman singh के नेतृत्व में सिपाही लोग निकल पड़े बगावत करने के लिए, और Hanuman singh जो है ये इन्होंने सार्जेंट मेजर सिडवेल की हत्या कर दी। तो देखिए 18 जनवरी को क्या हुआ, 18 जनवरी को विद्रोह का प्लान बना। ढेर सारे सिपाहियों के साथ मिलकर के Hanuman singh ने प्लान बनाया कि सारे ब्रिटिश अधिकारियों की हत्या कर देंगे। नंबर एक पे है सार्जेंट मेजर सिडवेल। सिडवेल अपने घर पे था, सिपाही लोग गए और आपका Hanuman singh ने तलवार से सार्जेंट मेजर की हत्या कर दी। सिडवेल की हत्या करने के बाद Hanuman singh और उनके 20-22 जो दोस्त थे सबके सब जो है कैप्टन स्मिथ के घर पहुंचे स्मिथ का मर्डर करने के लिए। अगला टारगेट उससे सीनियर अधिकारी। तो कैप्टन स्मिथ रैंकिंग ऑफिसर था, स्मिथ का घर खाली था, कोई नहीं मिला। क्यों? स्मिथ इलियट के घर गया था, पार्टी चल रही थी। तो जैसे ही सिपाहियों को पता चला स्मिथ के घर पे कोई नहीं है, सिपाही लोग इलियट के घर के तरफ गए। लेकिन तब तक सिडवेल की हत्या का समाचार इलियट और स्मिथ को मिल गया था। इन लोगों ने तुरंत ब्रिटिश सिपाहियों को बुलाया और अपने घर में फोर्टिफिकेशन कर लिया, मतलब बाड़ा वाड़ा बंदी कर लिए, बंदूक तान लिए, बोले अब तो लड़ाई होगा। सिपाही लोग जब वहां पे पहुंचे तो फायरिंग शुरू हो गई, ठीक, और ऐसी स्थिति में सिपाही लोग टिक नहीं पाए, तो ये लोग वापस अपने कैंप में आ गए। इसके बाद Hanuman singh ने जबरदस्त भाषण दिया। इन्होंने बोला यही समय है बगावत करने का, अंग्रेजों को मार डालो और अपना देश है कर लो दुनिया मुट्ठी में, अपना देश जो है स्वदेश हम लोग हासिल करेंगे, हो जाए। सिपाही वाले चल हट, इतना रिस्क कौन लेगा। तो सुबह होते होते Hanuman singh जो है वो अपने साथियों के साथ गायब हो गए। दूसरे दिन इलियट और स्मिथ ने आपका परेड लिया और सारे विद्रोही सिपाहियों को गिरफ्तार करने का अभियान चलाया। जिसके जिसके खिलाफ सुनने के लिए मिला सबको गिरफ्तार कर लिया और 20 तारीख को फांसी की सजा हो गई। 22 जनवरी को, 22 जनवरी अठारह को 17 सिपाहियों को फांसी पे लटा, लटका दिया गया।
पर इन फांसी में Hanuman singh का जिक्र नहीं आता। Hanuman singh रातों रात फरार हो गए और कभी भी पकड़े नहीं जा सके। यूनिफॉर्म पहन करके विद्रोह करने की वजह से ही इनको छत्तीसगढ़ का मंगल पांडे कहा जाता है। जैसे मंगल पांडे ने चर्बी वाले कारतूसों के मामले में ब्रिटिश सिपाहियों के खिलाफ, ब्रिटिश, अ, सेना के खिलाफ विद्रोह किया और अधिकारियों की हत्या कर दी, बिल्कुल वैसे ही आपका Hanuman singh ने भी ब्रिटिश सेना का सिपाही रहते हुए ब्रिटिश अधिकारियों के खिलाफ विद्रोह किया और ब्रिटिश अधिकारी की हत्या कर दी, सेम टू सेम। और इसीलिए Hanuman singh को छत्तीसगढ़ का मंगल पांडे कहते हैं। पर मंगल पांडे ने सबसे पहले बगावत किया था, Hanuman singh ने बहुत लेट में शुरू किया और इनका बगावत शुरू होते ही खत्म हो गया, ठीक। लेकिन Hanuman singh कभी भी पकड़े नहीं जा सके, तो Hanuman singh हो गए फेमस, ठीक। तो 18 जनवरी 1858 को Hanuman singh ने विद्रोह किया था और 22 जनवरी को विद्रोह समाप्त हो गया। Hanuman singh को छत्तीसगढ़ का मंगल पांडे कहते हैं और शहीदों में इनका नाम नहीं आएगा क्योंकि ये शहीद नहीं हुए, क्योंकि पकड़े ही नहीं जा सके। पकड़ लेते तो पक्का इन लोगों को फांसी पर लटका देते हैं। तो इसी के साथ आपका 1857 का विद्रोह समाप्त होता है। 1857 के विद्रोह में अंग्रेजों के सामने दो तरह की समस्याएं आई। सबसे पहले सिपाहियों पर भरोसा नहीं कर सकते, खासकर ये लोग अपने फेलो इंडियंस, अपने सा-, अपने देशवासियों की मृत्यु को लेकर के सिपाही लोग इमोशनल हो जा रहे थे। Veer Narayan singh के फांसी पे चढ़ाने की वजह से ही सिपाही लोग भड़के थे। आप चौराहे पे किसी को फांसी पे टांग दोगे, क्या इमेज बनेगा? तो ब्रिटिश लोगों ने डिसाइड किया कि आगे से सजा ऐसे नहीं देंगे जिससे स्थानीय जनता की भावनाएं भड़क जाए। सिपाहियों पे भरोसा करना बहुत जरूरी है। तो ब्रिटिश लोगों ने पहला स्ट्रेटजी ये बनाया कि सिपाहियों में अपना भरोसा बनाया जाए, सरकारी कर्मचारियों में अपना भरोसा बनाया जाए और मृत्यु मतलब फांसियों का पब्लिक डिस्प्ले ना किया जाए। दूसरा, इन्होंने यह भी डिसाइड किया कि अपने जो सहयोगी राजा हैं, जैसे कि रायगढ़ के राजा, रायगढ़ के राजा ने Surendra sai के खिलाफ भी सपोर्ट किया, उदयपुर के विद्रोह के खिलाफ भी सपोर्ट किया, तो अपने देशी रियासतों को जो है मित्र बना के रखा जाए, विलय सिद्धांत वगैरह ना अपनाया जाए, और इस तरह से व्यवस्था को जो है चाक चौबंद इन्होंने बनाया। देशी रियासतों को मैनेज करने के लिए आपका एक पॉलिटिकल ऑफिसर की नियुक्ति की गई जिसका नाम था रफशीद। रफशीद जो है ये देसी रियासतों को मैनेज करने के लिए भेजा गया था। जैसे इलियट जो है वो ब्रिटिश प्रशासन के लिए भेजा गया था, रफशीद जो है ये देशी रियासतों के साथ अच्छे संबंध बनाने के लिए भेजा गया था। और इस रफशीद की वजह से ही आपका sarguja, रायगढ़, सारंगढ़, इन सब रियासतों के राजाओं ने 1857 के विद्रोह में एक्चुअल में अंग्रेजों को सपोर्ट किया।
ठीक है, तो इस तरह से अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह समाप्त होता है। अठारह सौ अंठावन में भारत के शासन में परिवर्तन आ गया। ब्रिटिश संसद ने भारत पे सीधा शासन शुरू कर दिया। भारत मंत्री पद की स्थापना हुई, वायसराय पद की स्थापना हुई। छत्तीसगढ़ का स्टेटस भी चेंज करने के लिए आया, लेकिन तुरंत चेंज नहीं हुआ। चार्ल्स इलियट कंटिन्यू कर रहा है, ठीक है, चार्ल्स इलियट अभी भी डिप्टी कमिश्नर है। 1861 में व्यवस्था बदली गई। 1861 में यह कहा गया कि आपका नागपुर जो है इसको तीन संभागों में बांटा जाएगा, छत्तीसगढ़ को एक संभाग बनाएंगे, और तीन जिलों की स्थापना की गई, raipur, BILASPUR, संबलपुर। प्रत्येक जिले में एक डिप्टी कमिश्नर आया और तब फिर चार्ल्स इलियट को हटाया, ठीक, फिर नए अधिकारियों की नियुक्ति की, और यहां से फिर तहसीलदारी व्यवस्था जो है शुरुआत होती है। बिल्कुल वैसी व्यवस्था जैसे कि आज है, है सबसे ऊपर आपका आ, कमिश्नर होता है, फिर कलेक्टर, फिर एसडीएम, फिर तहसीलदार, नायब तहसीलदार, राजस्व निरीक्षक, फिर पटवारी, ये वाली व्यवस्था आई। गौंटिया लोग को ये लोग साइडलाइन करना शुरू किए, गौंटिया लोग की उतनी आवश्यकता नहीं रहेगी, ठीक है। पटवारी को कहा गया कि अब इसे लगान वसूली का काम आप देखेंगे, मालगुजार और पटवारी। मालगुजार जो है ये कई गांव का एक मालगुजार रखा गया। तो अंग्रेज लोग धीरे धीरे चेंज करने लगे सिस्टम, ठीक है। तो इसी के साथ ये वाला सेक्शन हमारा समाप्त होता है। अब एक ही चीज बच गई है, MARATHA प्रशासन, ठीक है, जिसको आगे हम लोग देखेंगे। MARATHA प्रशासन, फिर उसके अगेंस्ट में ब्रिटिश प्रशासन, दोनों में कंपेयर किया जाएगा। उसके बाद फिर अंग्रेजों ने क्या-क्या चेंजेस लाए, और फिर, फिर, अ, 20वीं शताब्दी की शुरुआत होती है। 19वीं शताब्दी का जो उत्तरार्ध है, यानी 1861 से लेके 1900 के बीच में छत्तीसगढ़ में क्या हो रहा है इसका कोई ज्यादा पता नहीं चलता है। अंग्रेज लोग ठीक-ठाक व्यवस्था बना लिए और छत्तीसगढ़ के लोग ज्यादा विरोध भी नहीं कर रहे। अठारह सौ सत्तावन बहुत एक्स्ट्राऑर्डिनरी साल है। इस साल छत्तीसगढ़ के लोगों ने एक्स्ट्राऑर्डिनरी विरोध किया है। नॉर्मली इतना लड़ाई झगड़ा विरोध कभी भी छत्तीसगढ़ में नहीं देखा जाता है, ठीक है। तो ये अंग्रेजों के लिए भी एक्स्ट्राऑर्डिनरी सरप्राइज है।